हेलो दोस्तों, hindi ki bindi channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे up Police Constable की आज जो परीक्षा हुई थी, तो सफलपूर्वक ये परीक्षा जो है संपन्न हो गई। कल भी आपने पेपर देखा कि किस प्रकार के प्रश्न जो है इसमें पूछे गए थे। तो आज जो पेपर हुआ है उसमें किस प्रकार के प्रश्न इसमें पूछे गए थे उन पर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम सामान्य ज्ञान से जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, हवा में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रधान रूप से विद्यमान है? तो हवा में जो <clears throat> सबसे ज़्यादा विद्यमान है वो है नाइट्रोजन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस देवता की सर्वाधिक महत्ता का वर्णन है? तो ऋग्वेद में इंद्र देवता की जो महत्ता है उसका सर्वाधिक वर्णन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है हैदराबाद में। चलिए आगे क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातन ग्रंथ में अपराध और अपराधी का जिक्र आता है? तो यहाँ पे अपराध और अपराधी की बात अगर हो रही है तो इसका जिक्र हमें अर्थशास्त्र में भी मिलता है, मनुस्मृति में भी मिलता है और न्याय मीमांसा, यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, डी ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, <coughs> हमारे राज्य में 1090 को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जो नंबर है ये किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है वुमेन पावर लाइन के नाम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा हेतु अधिनियम कब लागू किया गया था? तो ये लागू किया था सन 2006 में। चलिए आगे क्वेश्चन ले लें। तो आगे जो क्वेश्चन पूछा गया था वो है, स्टैचू ऑफ यूनिटी किस राज्य में स्थित है? तो ये सभी चीज़ें हाल ही में जो घटित हुआ है उन सबसे हो जाता है। तो देखिए स्टैचू ऑफ यूनिटी ये गुजरात में स्थित है और ये किसकी प्रतिमा है अगर बात की जाए तो ये सरदार वल्लभ भाई की प्रतिमा है, ठीक है। और कितनी ऊंची है? तो ये 182 मीटर ऊंची है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोकुल पुरस्कार संबंधित है। तो गोकुल पुरस्कार किससे संबंधित है? तो इसकी बात अगर कर ले तो ये संबंधित है दुग्ध उत्पादन में सहकारिता को बढ़ावा दे। देखिए गोकुल, गोकुल जो था वो कृष्ण जी का था, तो गैया चराते थे, गो गैया, तो गैया से आप याद रखिए दुग्ध उत्पादन, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था? तो देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच ताशकंद समझौता कब हुआ था? तो ये हुआ था बम सॉरी उन्नीस सौ छियासी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है। अब ये कब हुआ था देख सकते हैं, दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को भारत और पाकिस्तान का युद्ध जो हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में, उसके बाद ये समझौता किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पुर्तगाली उपनिवेश नहीं था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मछली पट्टनम, ठीक है। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान के सिद्धांत पर बल देता है? तो ज्ञान के सिद्धांत पर जो बल देने वाला है वो है उपनिषद, हमें ज्ञान के बारे में बताता है। आगे क्वेश्चन पूछा गया था, पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया था ए बी के प्रसाद को, ठीक है। नेक्स्ट है, नाउ यू ब्रीथ पुस्तक के लिए गोल्डन बुक अवार्ड्स 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया, तो ये पुरस्कार दिया गया है राखी कपूर को, ठीक है। ऑप्शन सी जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, राखी कपूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मेगाबाइट कितने के बराबर होती है? तो एक मेगाबाइट जो है वो 1024 किलोबाइट के बराबर होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि फरवरी 2023 में किस बैंक ने ई बीजी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी योजना जारी करने की सुविधा शुरू की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडियन ओवरसीज बैंक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए। तो आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अंत अंततोगत्वा मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप सिंह के पुत्र राणा अमर सिंह से एक समझौता किया था? तो ये थे, ये था जहांगीर, ठीक है। चलिए आगे है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना काल में दिया गया? तो ये जो है पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत गरीबी हटाओ योजना आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए, कावेरी मैसूर का पठान, ताप्ती नदी बैतूल का पठान, सोन नदी पेंड्रा का पठार, गोदावरी टिम्बार्क का पठान। अब यहाँ पे देखिए जो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा जो सुमेलित नहीं है वो है कावेरी नदी। कावेरी नदी जो है वो पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पर्वत से निकलती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी राष्ट्रीय आय की विशेषता नहीं है? इसे हमेशा वित्तीय वर्ष के संदर्भ में व्यक्त किया गया जाता है। यह एक प्रवाह अवधारणा है, यह एक समष्टि अर्थशास्त्र अवधारणा है, यह केवल मध्यवर्ती वस्तु में शामिल है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा तो वो है यह केवल मध्यवर्ती वस्तु में शामिल है। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन ले लें। पुरातत्वविदों के अनुसार हड़प्पा के नगरों में पश्चिमी हिस्सा छोटा और ऊंचा होता था, जिसे डैश कहा जाता था। तो इसको क्या कहा जाता था? तो इसको नगर दुर्ग जो है वो कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार की किस शाखा का उत्तरदायित्व कानूनों और नीतियों को लागू करना है? तो जो कानून और नीति लागू करते हैं वो है कार्यपालिका। ठीक है, कार्यपालिका का काम जो है वो नियम वगैरह बनाना होता है। चलिए नेक्स्ट है, जब अपरद में लिग्निन और काइटिन प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है तो अपघटन की दर पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि यह धीमी हो जाती है। चलिए आगे क्वेश्चन ले लें। तो आगे क्वेश्चन है, ऑपरेशन ग्रीन संबंधित है। तो ऑपरेशन ग्रीन संबंधित है आलू, टमाटर व प्याज की कीमतों में उतार चढ़ाव जो होता है इसको रोकने हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं तो गोबर यो, धन योजना संबंधित है। तो ये किससे संबंधित है? गोबर एवं ठोस अपशिष्ट का प्रबंधन करने से। ठीक है, डी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन ले लें। तो आगे क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में वयोवृद्ध महिला नागरिकों की संख्या है। तो जो बुजुर्ग हैं उनकी संख्या कितनी है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो चलिए इसके आंसर में बात कर लें कि 130 मिलियन, तिरानवे मिलियन, तिरपन मिलियन या फिर इक्यावन मिलियन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तिरपन मिलियन, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लें। भारत विश्व का विशालतम लोकतांत्रिक प्रजातंत्र है, इसकी प्रथम लोकसभा कब आयोजित की गई थी? तो ये आयोजित की गई थी 13 मई उन्नीस सौ बावन को। चलिए आगे क्वेश्चन ले लें। पोटला पैलेस जो कि एक सतमंजिला भवन है किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दलाई लामा से। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन है, रंग भेद के कारण महात्मा गांधी को किस वर्ष दक्षिणी अफ्रीका के पीटर्सबर्ग रेलवे स्टेशन में प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे से सामान सहित बाहर फेंक दिया गया था? तो अठारह सौ तिरानवे में जो है उनको रंग भेद के कारण दक्षिण अफ्रीका के सेंट पीटर्सबर्ग से जो प्रथम श्रेणी का डिब्बा था उसे बाहर फेंक दिया गया था। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जरीब का हिस्सा है?
तो जरीब का हिस्सा क्या है? तो वो है फीता, छल्ला, गट्ठा, ये सभी चीजें जो है जरीब का हिस्सा है। तो डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एकड़ जमीन बराबर होती है। यहाँ जो हमारा क्वेश्चन था कि एक एकड़ जमीन बराबर होती है, तो ये कितने के बराबर होती है? तो ये होती है, यहाँ पर ये सभी ऑप्शन जो है इसके राइट आंसर हो जाएंगे। 4840 वर्ग गज के, 10 वर्ग जरीब के, 0.40467 हेक्टेयर के। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्राचीन साम्राज्य में महिलाएं कुश्ती में भाग लेती थी? तो ये विजयनगर साम्राज्य में जो है महिलाएं इसमें भाग लेती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा मुगल बादशाह शराब को छूता तक नहीं था? तो वो था औरंगजेब।
बाबा।
ठीक है, नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन के उत्तर भारत में लाने का श्रेय इनमें से किसे जाता है? तो उत्तर भारत में जो लेकर आए हैं उनका नाम है रामानंद। देखिए इस विषय में कथन भी आता है कि भक्ति द्राविड़ उपजी लाए रामानंद। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। तो सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो वो है ग्रीनलैंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घंटे में समयांतर में देशांतरीय दूरी होगी, तो ये दूरी लगभग होगी 15 डिग्री। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए। यहाँ से आपका हिंदी का प्रश्न जो है, सामान्य हिंदी, एक क्वेश्चन और है अभी। चलिए, धुंध जो नमी के बड़े कणों से बना है कहलाता है। तो जो धुंध जो है नमी के कणों से बनता है उसको हम कहते हैं कोहरा। ठीक है, नेक्स्ट है, तेज हवाओं द्वारा किसी प्रकार की मिट्टी ठड़ कर आती है और जमा हो जाती है, सॉरी उड़कर आती है।
आयरन गोलम।
तो तेज हवाओं से जो मिट्टी उड़कर आती है और कहीं पे इकट्ठा हो जाती है तो उसको हम कौन सी मिट्टी कहते हैं? तो उसको हम बलुई मिट्टी कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल स्थानांतरण के सिद्धांत की खोज का उसका प्रतिपादन इनमें से किसने किया था? तो इनमें से जल स्थानांतरण सिद्धांत जो है आर्किमिडीज के द्वारा खोजा गया। चलिए अब सामान्य हिंदी से प्रश्न हमारे शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपका विलोम पूछा गया है कि कौन सा जोड़ा उचित नहीं है, सही नहीं है। तो देखिए गुण अवगुण सही है, देव दानव सही है, सम्मान आज्ञा तरल ठोस। तो देखिए सम्मान का जो है आज्ञा नहीं होता, तो ऑप्शन सी जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय पराजय, सार्थक निरर्थक, पतन उन्नति, धर्म पुण्य। तो यहाँ पे धर्म का जो है अधर्म होता है, ना कि पुण्य होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आपको संधि विच्छेद बताना है। यद्यपि, यद्यपि आप कैसे लिखते हैं?
यदि जमा अपि। तिरस्कार, तिरस्कार कैसे होगा? होगा तिरह जमा कार, ठीक है। नेक्स्ट है, किस समास में दोनों पद मिलकर एक नया अर्थ बनाते हैं? तो वो होता है बहुव्रीहि समास, एक नया अर्थ यानी तीसरे अर्थ की ओर इशारा होता है। चलिए, गौशाला, तो गौशाला में कौन सा समास है? तो इसमें देखिए गौ के लिए शाला यानी गौ के रहने की जगह, तो उसको हम गौशाला कहेंगे। के लिए आ गया गौ के लिए शाला, तो वो आ गया तत्पुरुष, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको पर्यायवाची बताना है, तो कमल, कमल का पर्यायवाची कौन सा है? कुसुम, पुष्प, प्रसून, पुंडरीक। तो कुसुम, पुष्प और प्रसून ये तीनों फूल के होते हैं, तो पुंडरीक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है अभिलाषा। अभिलाषा का पर्यायवाची क्या है? आकांक्षा, अहंकार, विकार, हार्दिक। अभिलाषा यानी कि आकांक्षा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आकाश। आकाश का पर्यायवाची क्या है? दृग, विप्र, व्योम या फिर कगार। तो ऑप्शन सी व्योम जो है इसका राइट आंसर है। चलिए इसके बाद आपके मुहावरे से प्रश्न आ गए थे, तो प्रश्न है पौ बारह होना। पौ बारह होना का क्या आंसर हो जाएगा? तो लाभ ही लाभ होना, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन ले ले। सौंदर्य की परख की जाती है, तो सौ, तो यहाँ पर प्रश्न था, एक सेकेंड, चलिए फिर आपका संधि से प्रश्न है, तो यशोदा में प्रयुक्त संधि है, तो यशोदा कौन सी संधि है इसमें? तो इसमें विसर्ग संधि है, ठीक है। कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं, इस वाक्य में कुर्सी जो है किस कारक में है? कुर्सी पर, तो में पर किसमें आता है? तो ये आता है अधिकरण कारक में, ठीक है।
बे पर।
चलिए नेक्स्ट है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है? तो बहुव्रीहि समास का उदाहरण है चतुर्भुज, ठीक है, चार भुजाओं वाला, तो चार भुजाएँ किसकी होती है? तो यहाँ पे वो हो जाएगा। चलिए ठीक है, तिलक, अब देखिए चतुर्भुज यानी चार भुजाओं वाला, और चार भुजाओं वाला कौन होता है? तो विष्णु होते हैं, ठीक है। चलिए तिलक किस प्रकार का शब्द है? तिलक, तो तिलक जो है तत्सम शब्द है क्योंकि इसका तद्भव जो है टीका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है अंडे का शहजादा, इसका अर्थ क्या है? ठीक है, अंडे का शहजादा, इसका अर्थ है अनुभवहीन व्यक्ति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रत्युत्पन्नमति, इस शब्द का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ हो जाएगा जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके। नेक्स्ट है हड़ौती बोली है, तो हड़ौती जो है किस बोली के अंतर्गत आती है? तो ये पूर्वी राजस्थान की बोली है। नेक्स्ट है प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? तो प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम है मंगलसूत्र। नेक्स्ट यहाँ आपको शुद्ध वाक्य चुनना है, तो विराम चिन्ह जो है कहाँ सही नहीं है। तो चलिए <coughs> आप शायद पटना के रहने वाले हैं, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, आप शायद पटना के रहने वाले हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आप शायद पटना के रहने वाले हैं, तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं। अघोष वर्ण कौन सा होता है? तो देखिए किसी भी संख्या का पहला, जो व्यंजन की बात करूं तो पहला और दूसरा ये अघोष होते हैं, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए उसके बाद मैं तो पहला और दूसरा हो गया, व्यंजन जो होता है वो आपका अघोष होता है। इसके अलावा जो हमारे तीनों श होते हैं वो अघोष होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि पहला तो दिया नहीं है तो वो नहीं होगा, दूसरा भी नहीं दिया है, यहाँ पे ये दिया गया है, ठीक है। चलिए, एक ही समय में वर्तमान के लिए एक शब्द है, तो एक शब्द क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा समसामयिक। चलिए नेक्स्ट है, पार्थिव का अर्थ है, तो पार्थिव का अर्थ क्या होता है? वो होता है जिसका संबंध पृथ्वी से हो। उद्दत, उद्दत शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा विनीत। नेक्स्ट है, घर का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो घर का पर्यायवाची क्या है? वो है इला। तो यहाँ पे सॉरी इला नहीं होगा, घर का पर्यायवाची गेह होता है, ना कि इला होता है, ना विहार होगा, ना आश्रम होगा। चलिए विपरीतार्थक विलोम शब्द देखना है, शोषक, शोषक का विलोम क्या हो जाएगा? पोषक, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दो पोषक दिए हैं, लेकिन ये जो है वो गलत है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कहावत शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है, तो कहावत में जो शब्द प्रयुक्त है वो है आवत, ना कि हावत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, वह खा रहा था, तो ये खा रहा था में कौन सा काल है? तो इसमें जो है सामान्य भूतकाल है, ठीक है। नेक्स्ट है, पुस्तकें धड़ाधड़ बिक रही है, तो ये जो धड़ाधड़ शब्द है ये शब्द का कौन सा रूप है? तो ये क्रिया विशेषण है, क्योंकि ये बिक रही है क्या है विशेष, <coughs> तो यहाँ पे इसका हो जाएगा क्रिया विशेषण, ठीक है। नेक्स्ट है, राम ने कहा कि मैं घर जाऊंगा, तो यहाँ पे जो ये वाक्य है घर जाऊंगा, ये किस प्रकार का वाक्य है? तो ये जो है क्रिया उपवाक्य है। नेक्स्ट है, इलाहाबाद में बोली जाने वाली बोली है, तो इलाहाबाद में कौन सी बोली बोली जाती है? तो वो है अवधी। चलिए नेक्स्ट है, ए के उच्चारण, ऐ के उच्चारण स्थान का नाम क्या है? तो ऐ का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? चलिए आपको ऑप्शन दिखा दें। <coughs> तो इसका जो है कंठ तालव्य आता है। नेक्स्ट है, उड्डयन का संधि विच्छेद होगा, तो उड्डयन का संधि विच्छेद क्या होगा? होगा उत जमा, का राइट आंसर हो जाएगा उत जमा डयन। चूरन किस प्रकार का शब्द है? तो चूरन जो है वो तद्भव शब्द है, हिंदी में जो हो जाएगा यानी तत्सम में जो हो जाएगा वो चूर्ण हो जाएगा। नेक्स्ट है, चौकड़ी भूल जाना, अब इस मुहावरे का क्या अर्थ है? चौकड़ी भूल जाना, इसका अर्थ है राह ना सूझना। नेक्स्ट है वैमनस्य। वैमनस्य का जो विलोम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा सौमनस्य। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो कवि लोकप्रिय होता है उसका सम्मान सभी करते हैं, तो इसको आप सरल वाक्य में कैसे बदलेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोकप्रिय कवि का सम्मान सभी करते हैं। नेक्स्ट है सरासर में कौन सा समास है? तो सरासर में अव्ययी भाव समास है। तो चलिए ये थे वो प्रश्न जो आपके सामान्य से सामान्य ज्ञान और हिंदी से पूछे गए थे। बाकी के क्वेश्चन जैसे ही मेरे पास आते हैं तो मैं वो प्रश्न भी आप सभी को शेयर कर दूंगी। तो आज का वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद।